क्रिकेट में गेंद बाज की ओर से नो बॉल फेकना एक अपरात की तरह माना जाता है क्रिकेट इतिहास में ऐसी बहुत सारी घटनाई हुई है जब किसी गेंद बाज के नो बॉल फेकने के कारण उसकी टीम को हार जेलनी पड़ी हो लेकिन क्या आपको पता है कि क्रिकेट इतिहास में पाच ऐसे भी गेंदबाज हुए हैं जिनों ने अपने पूरे क्रिकेट कैरियर में एक भी नो बॉल नहीं फेकी है इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है भारती टेम के दिगज खिलाड़ी कपिल देव का कपिल देव ने 131 टेस्ट और 225 वंडे मैच खेले हैं मगार आस तक नो बॉल नहीं फेकी वही दूसरे नमबर पे इंग्लैंड के महान आल राउंडर यान बॉथम का नाम आता है बॉथम ने 16 साल के क्रिकेट कैरियर में एक भी नो बॉल नहीं फेकी इस सूची में तीसरे नमबर पे आते हैं पाकिस्तान के तेज गेंदबाज इमरान खान इमरान खान ने 88 टेस्ट और 175 एक दिवसी मैच खेले हैं लेकिन कभी नो बॉल नहीं फेकी वहीं चौथे नमबर पे आउस्ट्रियाई गेंदबाज डेनिस लेली का नाम आता है पुरों ने अपने 70 टेस्ट मैचों के केरियर में एक भी नो बॉल नहीं फेकी अब जो आखरी खिलाड़ी हैं उनका नाम लॉंस गिप्स है वेस्टन डीस के इस बॉलर ने 79 टेस्ट और 3 वंडे मैच के लिए हैं मगर आज तक एक भी नो बॉल नहीं फेकी